पीम मोदी के दूसरे कारेकाल का पहला कैबिनेट विस्तार आज शाम होना है। कोरोना की लहर में डूबे डॉक्टर हर्षवर्धन बतादे की केंदरिये स्वास्त मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने अपने पत से स्तिफा दे दिया है। के देश में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान स्वास्त सेवाएं चरमलाने की वजह से उनका पत छिन गया है। कोरोना की दूसरी लहर के दौरान मोदी सरकार सवालों के घेरे में आ गई थी जिसका नुक्सान डॉक्टर हर्षवर्धन को उठाना पड़ा। उनके पास विज्ञान और तकनीक मंत्राले भी था। ऐसे में हर्षवर्धन के स्तीफे से दो भारी भरकम मंत्राले खाली हो गए है। बंगाल के लिए दवोश्री का इस्तिफा। पशिम बंगाल की रायगंज लोगसभा सीट से भाजपा सांसर दवोश्री चौधरी ने भी अपने पत को छोड़ दिया है। वह महिला या वाल विकास मंत्री थी। सुत्रो का दावा है कि पशिम बंगाल भाजपा में उन्हें अहम पत दिया जा सकता है जिसके चलते उनसे स्तिफा लिया गया है। स्वास्त कार्णों से हटाये गए निशंक। गौरतलब है कि नई सिक्षा नीती पीम मोदी के दिल के काफी करीब है लेकिन सिक्षा मंत्राले उसका स्रे सरकार को नहीं दिला पाया जिसका नतीजा उन्हें कुर्सी गमा कर चुकानी पड़ी। बाबुल सुप्रियों वह रसायनी के उर्वरक मंत्री थे सुत्रों के मुताबिक सदन गौड पर कोरोना काल में हुई दवाओं की कमी को लेकर गाजगिरी है जिसके चलते मोदी सरकार की काफी फजहत हुई थी। उत्तर प्रदेश की बरेलि लोगसभा सीड से संतोष गंगवार को भी पत से हटा दिया गया है वह स्वतंत्र प्रभार से स्रम एयों रोजगार मंत्री थे बता दें की कोरोना काल में संतोष गंगवार की चिठ्थी वाइरल हुई थी जिस में उन्होंने उत्तर प्रदेश को भी इस्तीफा देने के लिए कहा गया है वह सुक्ष मलगु एवं मध्यम के साथ पसुपालन डेरी और मतसे पालन राज्यमंत्री रह चुके हैं बढ़ती उम्र के चलते थावर्चंद को इस्तीफा देने को कहा गया है सुत्रों के मुताबिक मोधी सरकार के वर्तमान कैबिनेट में सबसे उम्र दराज केंदरीय मंत्री थावर्चंद गहलोत को अपनी बढ़ती उम्र की वजह से पच छोड़ना पड़ा है हाला कि मोधी सरकार ने उन्हें करनाटक का रज्यपाल बनाकर सक्रियर राजनीती से समान जनक विदाई थी गहलोत की उम्र 73 पार हो गई थी